तीसरा प्रश्ण है चित्र में यदि कोड़ P की वार बराबर है कोड़ PRQ तो सिद्ध कीजिए कि कोड़ PQS बराबर कोड़ PRT है ये वाला कोड़ इस वाले कोड़ के बराबर दिया गया है हमें सिद्ध करना है कि ये वाला कोड़ इस वाले कोड़ के बराबर है तो चलिए कै कैसे हल करेंगे सबसे पहले यहां पे देखिए ये कोड और ये वाला कोड अगर दोनों जोड दे तो 180 होगा ये एक सीधी रेखा पर बने हुए कोड हैं रैखी की यूगम हैं तो कोड PQR कोड PQR पलस कोड PQS बराबर 180 कारण में आप लिखेंगे रैखी की यूगम हैं रैखी की यूगम हैं चलिए इसको समी करण एक माल लेते हैं उसी परकार ये वाला कोड और ये वाला कोड जोड़ेंगे तो ये दोनों का योग भी 180 होगा हैं इसी रेखा पर बने हुए दोनों कोड हैं एक सीधी रेखा पर बने हुए कोडों का योग 180 होता है तो कोड PQRQ ये वाला कोड पलस ये वाला कोड PRT पलस कोड PRT बराबर 180 ये भी रैखी की यूगम हैं इसको समी करड़ दो मानेंगे अब समी करड़ एक योम दो से देखियागा इस समी करड़ एक में और दो में दोनों में राइट हैंड साइड बराबर हैं दायापक्ष बराबर हैं इसलिए बायापक्ष आपस में बराबर हो जाएंगे तो इसका बायापक्ष है कोड़ PQR पलस कोड़ PQS बराबर इसका बायापक्ष है कोड़ PRQ पलस कोड़ PRT अब देखिएगा कोड़ PQR और PRQ ये दोनों कोड़ बराबर हैं तो हम इसे काट सकते हैं यहाँ लिख दें चूंकि कोड़ PQR बराबर है कोड़ PRQ के आप यहाँ लिख देजिए ताकि यह पता चले क्यों काटा गया दोनों बराबर हैं इसलिए तो क्या बचाईद है कोड़ PQS और बराबर के उधर कोड़ PRT और यही हमें सिद्ध करना था कि दोनों कोड़ बराबर हैं तो सिद्ध हो गया कर दोनों कर दोनों है